अग्निशमन पखवाड़े का समापन हो गया है, जिसके तहत जगह जगह आग लगने जैसी घटनाओं की रोकथाम और इससे निपटने के लिए जागरूक किया गया। लेकिन कलेक्ट्रेट में ही जागरूकता की कमी नजर आ रही है। बता दें कि जिलाधिकारी कार्यालय परिसर में लगे सभी फायर सिलेंडर एक्सपायरी हो चुके हैं। बता दें कि परिसर में आगजनी की घटना से निपटने के लिए बयालीस फायर सिलेंडर लगाए गए हैं। ये सभी फायर सिलेंडर 4 अप्रैल 2019 को ही एक्सपायर हो चुके हैं। आगजनी जैसी घटनाएं होने पर कलेक्ट्रेट कर्मी इससे निपटने के लिए तैयार नजर नहीं आ रहे। वहीं अपर जिलाधिकारी का कहना है कि चुनाव के चलते फायर सिलेंडरों को रिफिल करने के लिए अप्रूवल लेने में देरी हुई है। अप्रूवल की फाइल भेज दी गई है, जल्द ही फायर सिलेंडर बदलवा दिए जाएंगे।
हमारे कलेक्ट्रेट के जो सिलेंडर्स हैं, फायर एक्सटिंग्विशर्स हैं, वो वैध थे और इनके रिन्यूअल की कार्रवाई भी जो है हमारे स्तर से की जा चुकी है, ऑर्डर प्लेस किया जा चुका है। अब फर्म के ऊपर है, फर्म से बात हो चुकी है, वो एक आध दिन में आके जो सिलेंडर्स हैं इसकी रिफिलिंग की कार्रवाई कर देगा।
बता दें कि अग्निशमन पखवाड़े के दौरान पिछले दिनों जिले में सरकारी प्राइवेट कार्यालयों और स्कूलों में आगजनी की घटनाओं से निपटने और रोकथाम के लिए जागरूकता अभियान चलाया गया था। लेकिन कलेक्ट्रेट परिसर में लगे एक्सपायरी डेट के फायर सिलेंडरों को देखकर इस जागरूकता अभियान की पोल खुल गई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बागेश्वर से जगदीश उपाध्याय की रिपोर्ट।